हेलो दोस्तों आज हम लोग आप पहुंचों है गुजरात के नफसारे डिस्टिक में बिली मुरा सहर में मतलब की बिली मुरा रेलवे स्टेशन से यहां से एक प्यारी सी और बहुती छोटी ट्रेन जर्नी स्टार्ट होने वाली बिली मुरा में अभी वक्त हो रखा है सुभे का जहां पे मुंबै से एमदाबाद सेक्षन में बहुत जादा ट्रैफिक मतलब की बहुत जादा ट्रेन आपको देखने को मिलेगा इसी ब्रोड गेश के बगल में बना हुआ है एक छोटा सा नेरो गेश सेक्षन का लाइन जो कि आपका बिली मुरा बैगाई नेरो गेश ट्रेन और ये आर ये आपकी बैगाई की तरफ से सबसे पहली ट्रेन बिली मुरा सुवे सुवे पहुँचने वाली आज की हमारी एक प्यारी सी इस नेरो गेश ट्रेन के अंदर में जर्नी होने वाली है जिसकी शुरुआत होगी बिली मुरा जक्सन से और खतम होगी 63 किलो मेटर वाद वरगाई स्टेशन पे जो की एक एंड पॉइंट भी है पूरी जर्नी में हमारा ये प्यारा लोको मोटिव नेरो गेश का जेट दियम 5 रोड नंबर 526 हॉल करने वाला है जो की बड़ोद्रा के पास परताब नगट सेट का ये लोको मोटिव है इसका रख रखाओ और पूरा हिसाब किताब परताब नगट सेट ही देखता इस लो बिली मुरा स्टेशन से रवाना हो रहा है और बगल बगल में आपका ब्रोड गेश सेक्शन वी दिख रहा है पूरी ट्रेन जर्नी में सबसे बढ़िया इस रेलवे सेक्शन की और इस ट्रेन क्या खासवास पता है ये आपको रेलवे फाटक पे एक पॉइंट्समेंड ट्रेन जो है रवाना होगी और फिर ओजाके फाटक को खोलेगा तब जाके आगे इस जर्नी में किया जाएगा तो मतलब कि आपका खुलने का समय तो तै रहेगा रेलवे स्टेशन से लेकिन आपका जो पहुँचने का समय वो तै नहीं होने वाला है इस कारण से तो इस फा 63 किलो मेटर लंबा बिली मोरा बगाई ट्रेक 1913 में स्याजी राव गाईकवाड के कहने पर अंग्रेजो दारा बिछाया गया था जो कि बड़ोदार राज्य रेलवे का एक हिस्सा था यह रेलवे लाइन बड़ोदार रियासत के स्वामित्यम में भी जिस पर गाईकवाड राज राजवन्स का सासम था बिली मुडव बगाई रेलखंड का गाईकवाड सासको ने जंगलों से कीमती सागोन की लकड़ी और पडिवहन के लिए भी इस ट्रेन का उप्योग किया था भारत की स्वासतिता के बाद गाईकवाड की बड़ोदार स्टेट रेलवे का विल अर्श बड़ोदा पिली इस टीघज के लिए आर तान। अर्श बगाई भूवे के लिए बगाईकवाड में भी खाईकवाड घ्याएकवाड का रेल तान। यह जो आप लोग पूरा का पूरा 63 किलोमेटर का बिली मोरा बगाई रेल खंट देख रहे हैं यह कभी पूरा 63 किलोमेटर का नहीं होता था चासुकों ने इसको टुकरों में बनाया था समझे कैसे बिली मोरा से रंकुआ का साखा 1914 में खोली गई थी आगे चलके बिली मोरा से रंकुआ का साखा की लंबाई 21 किलोमेटर थी जिसमें से रंकुआ से 19 साखा आपकी आगे बढ़ाई गई जो की 1915 मतलब की अगले साली खोली गई थी फिर आगे रंकवा से उन्नाई की जो लंबाई थी ये टोटल 20 किलोमेटर थी, उसके बाद उन्नाई से कलमबा साखा 1917 में खोली, जो की आपका टोटल 14 किलोमेटर खा था, कलमबा से दुगरदा और दुगरदा से वगाई साखा 1926 से 1929 के बीच में ये खोली गई थी, जो की पूरा का पूरा आपका बिल्वी मोरा से वगाई तक का रेल जो लंबाई था इस नेरो गेज खंड का सिर्थे किलोमेटर खा था, ऐसे चुक्रों में ये पूरा रेल खंड वाना था, और यहां पे हम लोग इस पूरे रेलवे जरनी का सबसे इंपोर्टेंट रेलवे स्ट दा रोटेंट कर दाता हो और फॉब रेलवान रेल जर रेल hebt को ईआर दो में? झालो एक बालो बालो टूका सब्सक्राइबता के सब्सक्राइब के कर दिदिए रशुड़ में कर गया है कर दो सुनकी कि नह सरी है और हाँ यह इकलोते दादा जी है जो इस पूरे ट्रेन में खाने पीने का सप्लाइब कर रहे हैं बिल्कुल चीप सस्ते रेट यह जो पूरा रेलवे सेक्षन है ना नैरो गेट का यह पूरा का पूरा रूलर एडिया से निकलता है जहां पे आपको गाउं कस्बा और जंगल और थोड़े बहुत बाहर के उपर भी यह ट्रेन जाएगी और एक में इस पूरे स्क्षन का सबसे में जो की हम एक नदी को क्रॉस करने वाले हैं और आगे चलके उस नदी से हम लोग मिलेंगे तब जाके हम लोग नदी के बारे में बात करेंगे अभी हम लोग इस पूरे रेल जर्णी का सबसे इंपॉर्टेंट नदी से गुजरने वाले हैं जिसका नाम है अंबिका रिवर अंबिका नदी गुजरात के मेजर नदी में से एक है जो की सत्पुरा हिल से गुजरती है और जिसका उठगम महरास्त के नासिक डिस्टिश से होता है और पूरा 136 किलोमेटर का ये नदी जो की बगाई के डैंक डिस्टिंग में जाके बॉर्डर के पास में मिलता है और जाके इधर आपका अरेवियंसी में मिल जाता है और यहां पर फाइनली हम लोग पहुंच रहे हैं 63 किलोमेटर का ट्रेंज जरनी करके लगबग लगवा पांच घंटे की जरनीश किलोमेटर में होई है वागाई रेलवेट सेशन जो की गुजराच के डांग दिस्टिक के अंदर में आता है मतलब कि हम लोग नफसारी डिस्टिक से चले थे और डांग दिस्टिंग में पहुंचे हैं जहां पर इस ट्रेन का कुछ देर का होगा ठहराओ ठहराओ इसलिए क क्योंकि यहां पर होगा लोकोमोटी का रिवर्शन यहां से कोई भी नेरो गेस्ट की ट्रेक आगे नहीं जाती है और जट डियम फाइब लोकोमोटीव आगे चलके लगेगा और वहां से फिर थोड़ी देर बाद यहां से ट्रेन रवाना होगी जिसमें हम लोग आगे फिर बिली मोरा पहुंचेंगे तो वो जर्णी में आपको नहीं दिखाने वाला क्योंकि यह मैंने पूरा का पूरा आपका जर्णी दिखाए वगाई एक छोटा सा कस्वा है आपका डैंक डिस्टिक के अंदर में जहां पे पूरा आदिवासी लोग रहते हैं और चारो तरफ सत ने चारोंद से sun河ला करते हैं। को चेहां आपको फैरी नेरी मोरा की यहermeनी पशन्द आई होगी बिलते हैं किसी और ट्रेंज में सब तक यह लिए। जयलिए?